हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel APC academy पे। दोस्तों, हाल ही में हिमाचल विधानसभा के अध्यक्ष के द्वारा हिमाचल विधानसभा के छह सदस्यों को अयोग्य सिद्ध कर दिया गया। यह कार्रवाई उनके द्वारा संसद के द्वारा बनाए गए एक अधिनियम के अंतर्गत की गई। इस अधिनियम की अगर हम बात करें तो इसका उल्लेख संविधान की दसवीं अनुसूची में देखने को मिलता है। सामान्यतः इस अधिनियम को हम दल विरोधी अधिनियम या फिर दल बदल कानून के नाम से जानते हैं। तो चलिए इस वीडियो में हम पढ़ेंगे कि किस आधार पे जो है विधानसभा के सदस्यों को अयोग्य सिद्ध किया जा सकता है। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, हाल ही में हिमाचल में राज्यसभा की एक सीट के लिए चुनाव हुए। अगर हम राज्यसभा के चुनाव की बात करें तो राज्यसभा के चुनाव जो हैं वो राज्य विधानसभा के सदस्यों के द्वारा किए जाते हैं, यानी इसके लिए वोट जो है राज्य के एमएलए करते हैं। अब राज्य के एमएलए की बात करें तो हिमाचल में जो है वो कुल 68 एमएलए हैं। हिमाचल विधानसभा की कुल सीटें जो हैं वो 68 हैं। अभी हाल ही में हिमाचल में चुनाव हुए थे, 2023 में चुनाव हुए थे और चुनाव के जब नतीजे आए तो इन 68 सीट में से 40 सीट जो है वो इंडियन नेशनल congress की थी, जबकि भारतीय जनता पार्टी को 25 सीटें प्राप्त हुई। तो 25 एमएलए जो थे वो भारतीय जनता पार्टी के थे। इसी आधार पे जो है हिमाचल में जो congress आ, सरकार बनी वो congress की बनी। अब बात करते हैं राज्यसभा के चुनाव की। तो राज्यसभा के चुनाव में जो है एक सीट जो है हिमाचल में वेकेंट हुई थी, जेपी नड्डा का कार्यकाल समाप्त हुआ था। तो हिमाचल congress ने जो है अपना उम्मीदवार अभिषेक मनु सिंघवी को बनाया था, जबकि bjp ने अपना उम्मीदवार जो है हर्ष महाजन को बनाया था। और यहाँ पे क्लियर था क्योंकि वोट करने वाले कौन है, एमएलए से, और इनमें से तीन जो थे इंडिपेंडेंट भी थे। अब एमएलए चुनाव करने वाले हैं तो ये क्लियर था कि 40 एमएलए जो हैं वो congress के हैं, तो ये सभी 40 एमएलए congress के उम्मीदवार को ही वोट देंगे। तो मनु सिंघवी का जीतना तय था, ठीक है। परंतु इस चुनाव में क्या हुआ, इस चुनाव में हुआ क्रॉस वोटिंग। अब ये क्रॉस वोटिंग क्या होती है, जब कोई एमएलए, अभी हम एमएलए की बात कर रहे हैं, जब कोई एमएलए जो है अपने राजनीतिक पार्टी के उम्मीदवार को वोट ना करके दूसरे राजनीतिक पार्टी के उम्मीदवार को वोट करता है तो ये क्या होगा, क्रॉस वोटिंग होता है, ठीक है। तो हिमाचल के छह एमएलए ने जो है क्रॉस वोटिंग की, उन्होंने अपने उम्मीदवार को वोट ना करके bjp के उम्मीदवार को वोट किया। जब नतीजे आए तो bjp को जो है 34 वोट मिले और 34 ही congress को मिले।
और ये मामला टाई हो गया। अंत में जो है लॉटरी सिस्टम के आधार पे जो है ये चुनाव हुआ। तो लॉटरी सिस्टम में भी हर्ष महाजन को विजय बनाया गया और हर्ष महाजन जो है हिमाचल से राज्यसभा के सदस्य चुने गए। अब इस क्रॉस वोटिंग के आधार पे ये तय हो गया कि हिमाचल के 40 एमएलए में से 6 एमएलए जो हैं वो क्या है, अपनी राजनीतिक पार्टी से संबंध नहीं रखते हैं। अब जो मैं दल बदल कानून की बात कह रहा था तो उसी अधिनियम में ये प्रावधान भी है कि यदि कोई पार्टी का एमएलए या एमपी जो है क्रॉस वोटिंग करता है तो उस आधार पे उसे अयोग्य सिद्ध किया जा सकता है, यानी उसकी सदस्यता को रद्द किया जा सकता है। यानी इस क्रॉस वोटिंग के आधार पे ही congress चाहती तो इन छह एमएलए की सदस्यता को रद्द कर सकती थी, बट उन्होंने अभी किया नहीं। इसके बाद अगर हम बात करें तो इन्हीं चुनाव के बीच में हिमाचल में बजट सेशन भी चला हुआ था और बजट सेशन को पारित कराना जरूरी था, ठीक है। तो बजट सेशन के दौरान ही जो है congress के द्वारा जो है, congress पार्टी के द्वारा जो है एक विप जारी की गई। अगर हम विप की बात करें तो विप एक राजनीतिक पार्टी के द्वारा जारी किया गया एक आदेश पत्र होता है जिसमें सभी एमएलए या एमपी को, अभी हम बात कर रहे हैं विधानसभा की तो यहाँ एमएलए की बात की जाए तो एमएलए को यह निर्देश दिया गया कि वह विधानसभा के सेशन, जो बजट सेशन है, उसमें अनिवार्य रूप से उपस्थित रहें और वो पार्टी की विचारधारा और पार्टी की समर्थन में जो है अपना मत दें। तो बजट सेशन के दौरान जो है एक विप भी जारी की गई और इसमें सभी एमएलए को उपस्थित होने का आदेश दिया गया। इसी विप की अगर हम बात करें तो यहाँ पे ये जो छह एमएलए जिन्होंने क्रॉस वोटिंग वोटिंग की थी, ये विधानसभा के सेशन में उपस्थित नहीं हुए, जिसके बाद जो है विधानसभा के अध्यक्ष के द्वारा जो है उन पे दल बदल कानून के अंतर्गत जो है उन्हें डिस्क्वालीफाई कर दिया गया। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो विधानसभा के अध्यक्ष कुलदीप सिंह पठानिया के द्वारा जो है इन छह एमएलए को डिस्क्वालीफाई कर दिया गया। तो यहाँ पे अगर हम बात करें इनके डिस्क्वालीफाई होने से हिमाचल सरकार पे भी राजनीतिक संकट आ गया। अगर हम बात करें हिमाचल में बहुमत की तो हिमाचल में कुल जो है 68 एमएलए हैं, ठीक है। जैसा कि मैंने बताया कि इसमें से बहुमत जो था वो congress को था, परंतु congress के छह एमएलए क्या हो गए हैं, डिस्क्वालीफाई हो गए हैं। ये जो छह एमएलए हैं ये डिस्क्वालीफाई हो गए हैं। तो अभी हिमाचल विधानसभा 68 की जगह 62 की रही है। अभी हिमाचल विधानसभा में कुल सदस्य कितने हैं, 62 हैं। अब 62 का अगर हम हाफ करें, ठीक है, क्योंकि हाफ प्लस वन जो है वो बहुमत होता है, तो ये होता है 32।
ठीक है, तो हिमाचल में जो congress सरकार है उसे बने रहने के लिए 32 सदस्यों का समर्थन चाहिए, जो कि उनके पास अभी तक है। ठीक है, क्योंकि अगर 40 में से 6 एमएलए भी चले जाते हैं तो उनके पास 34 एमएलए हैं, तो वर्तमान की जो सरकार है वो बनी हुई है। अब इन 6 जो डिस्क्वालीफाई मेंबर हैं इनके विधानसभा क्षेत्र में पुनः चुनाव होंगे और चुनाव के नतीजे आने के बाद सरकार का जो है दोबारा से गठन किया जाएगा। तब हो सकता है कि मौजूदा सरकार गिर भी जाए। चलिए, ये तो तय है कि मौजूदा सरकार के खिलाफ सदन में जो है अविश्वास प्रस्ताव लाया जाएगा और मौजूदा सरकार को बहुमत साबित करना होगा। अब वो कैसे करेंगे ये बाद में देखा जाएगा। देखिए, हम आगे समझेंगे कि किस आधार पे जो है विधायकों की सदस्यता को रद्द किया जा सकता है, संविधान में इसके संबंध में और क्या-क्या प्रावधान है। देखिए, तो संविधान का आर्टिकल 191 जो है वो विधायकों की सदस्यता को रद्द करने के संबंध में प्रावधान करता है। इनके आधार पे उन सदस्यों को अयोग्य सिद्ध किया जा सकता है। देखिए, एमएलए बनने के लिए क्या-क्या योग्यताएँ हैं उससे उलट जो है उन्हें अयोग्य किया जा सकता है। जैसे कि एमएलए बनने के लिए ये योग्यता ये भी है कि वो किसी अन्य लाभ के पद पे ना हो। तो जब उन्होंने एमएलए का, जब उन्होंने एमएलए का चुनाव लड़ा तब वो किसी अन्य लाभ के पद पे नहीं थे। एमएलए बनने के बाद भी वो किसी लाभ के पद पे नहीं थे। परंतु पाँच साल के टाइम पीरियड में मान लीजिए कि वो चौथे साल कोई ऐसा पद ज्वाइन कर लेते हैं जो लाभ का है, तो उसके आधार पे उन्हें डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है। तो देखिए, यदि वह भारत सरकार या फिर पहली अनुसूची में उल्लेखित राज्य की सरकारों के अधीन किसी लाभ के पद को धारण करता है, ठीक है, तो इसके आधार पर उन्हें अयोग्य सिद्ध किया जा सकता है। इसके अलावा अगर हम बात करूँ तो किसी न्यायालय के द्वारा उसे मानसिक रूप से अस्वस्थ घोषित कर दिया जाता है। अगर कोई एमएलए जो है मानसिक रूप से अस्वस्थ हो जाता है तो उसके आधार पर भी उसे अयोग्य सिद्ध किया जा सकता है। दूसरा, या न्यायालय के द्वारा उसे दिवालिया घोषित कर दिया जाता है। देखिए, ये तीनों ही चीजें जो है एमएलए की योग्यता में भी आती हैं कि एमएलए बनने के लिए वो व्यक्ति किसी अन्य लाभ के पद पे ना हो। दूसरी बात, वो मानसिक रूप से स्वस्थ हो। तीसरी बात ये थी कि किसी न्यायालय के द्वारा उसे दिवालिया घोषित ना किया हो। तो अगर शुरू में नहीं है, बाद में ऐसा हो जाता है तो उसे डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है। इसके अलावा वो भारत का नागरिक नहीं है। देखिए, ये एक योग्यता ये भी है कि वो भारत का नागरिक होना चाहिए। अगर वो भारत का नागरिक नहीं है तब उसे डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है। या फिर उस टाइम पीरियड में वो स्वेच्छा से भारत की नागरिकता छोड़ के किसी अन्य देश की नागरिकता को ग्रहण कर लेता है। ठीक है, तो एमएलए का जो कार्यकाल होता है वो पाँच वर्ष का होता है। इस पाँच वर्ष के भीतर वो अगर नागरिकता छोड़ देता है तो it means वो एमएलए की सदस्य यानी विधानसभा की सदस्यता को भी छोड़ देता है।
इसके अलावा जो सबसे जरूरी है वो ये है कि संसद के द्वारा निर्मित किसी विधि के द्वारा भी उसे अयोग्य घोषित किया जा सकता है। It means संसद को यह अधिकार है कि वो विधायकों के अयोग्यता के संबंध में कानून बनाए। तो संसद ने इसी आधार पे जो है, इसी आर्टिकल के आधार पे जो है एक कानून बनाया, दल बदल कानून। दल बदल कानून। तो संविधान की दसवीं अनुसूची में इस कानून को उल्लेखित किया गया है, शामिल किया गया है। तो दसवीं अनुसूची के तहत किसी व्यक्ति को दल बदल के आधार पर अयोग्य ठहराया जा सकता है। तो इसी को हम पढ़ेंगे। अब दल बदल की अगर हम बात करें तो दल बदल कानून जो है वो उसके आधार पर किसी सांसद और किसी विधायक दोनों की सदस्यता को रद्द किया जा सकता है, यानी ये दोनों के लिए है। केंद्र में यानी लोकसभा के मेंबर सांसद उसकी सदस्यता को भी रद्द किया जा सकता है और राज्य में जो विधानसभा है उनके सदस्यों की सदस्यता को भी रद्द किया जा सकता है। और किस आधार पे किया जा सकता है तो इसका सिंपल सा आंसर है, यदि कोई व्यक्ति जो है किसी राजनीतिक पार्टी से चुनाव लड़ता है, ठीक है, और चुनाव जीतने के बाद जो है वो किसी दूसरे दल को ज्वाइन कर लेता है या दूसरे दल को समर्थन करता है, अपने दल को छोड़ के दूसरे दल का समर्थन करता है, तो इस आधार पे उसकी जीती हुई सदस्यता को रद्द किया जा सकता है, क्योंकि उस व्यक्ति ने उस विशेष पॉलिटिकल पार्टी के चुनाव चिन्ह से चुनाव लड़ा है। तो अब उस उस व्यक्ति के उस व्यक्ति का जो उस व्यक्ति का अधिकार क्षेत्र जो है उस पॉलिटिकल पार्टी का है, ठीक है। तो अगर इस दल बदल कानून की अगर हम बात करें, जैसा कि मैंने बताया कि दल दल विरोधी कानून एक पार्टी को छोड़कर दूसरी पार्टी में जाने पर संसद के सदस्यों यानी सांसदों और विधानसभा के सदस्यों विधायकों को दंडित करता है। और दंड में क्या मिलता है कि उनकी सदस्यता रद्द हो जाती है। अगर कोई व्यक्ति किसी पॉलिटिकल पार्टी को छोड़ के दूसरी पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन करता है तो उसकी जो जीती हुई सदस्यता है वो रद्द हो जाएगी, क्योंकि उसने विशेष पॉलिटिकल पार्टी के चुनाव चिन्ह से चुनाव लड़ा है और वो किसी विशेष पार्टी का एमएलए है या एमपी है। देखिए, विधायकों को दल बदलने से सरकारों की स्थिरता लाने के लिए, देखिए संसद ने सरकारों में स्थिरता लाने के लिए 1985 में जो है संविधान की दसवीं अनुसूची में इस अधिनियम को शामिल किया था। अब सरकारों की स्थिरता लाने के लिए सरकार स्थिर बनी रहे, जैसे ही चुनाव होते हैं तो चुनाव के बाद समर्थन जोड़ा जाता है, ठीक है, बहुमत के लिए समर्थन जोड़ा जाता है और इसी बीच जो है विधायकों और एमपी की यानी सांसदों की खरीद फरोख्त भी होती है। इसे एक तरह से बोले तो ये लोकतंत्र के लिए काफी हानिकारक होता है। एमएलए उस व्यक्ति को समर्थन देता है जो उसे पैसा या कोई पद दे रहा हो। तो इसी के लिए सरकारों की स्थिरता लाने के लिए इस कानून को 1985 में लाया गया था कि अगर आप खरीद फरोख्त करते हैं तो आपकी सदस्यता भी चली जाएगी। ठीक है, आप एक पार्टी को छोड़ के दूसरी पार्टी में जा रहे हैं तो आपकी जीती हुई सदस्यता चली जाएगी, आपको पुनः चुनाव लड़ना पड़ेगा। तो दसवीं अनुसूची, जिसे दल विरोधी अधिनियम के नाम से भी जाना जाता है, इसे 52 अमेंडमेंट यानी बावनवें संविधान संशोधन 1985 के तहत संविधान में जोड़ा गया था। तो ये क्वेश्चन बहुत जरूरी बन गया है कि कौन से अनुसूची दल बदल कानून से संबंधित है और इस अनुसूची को कब शामिल किया गया था। इसके अलावा अगर हम बात करें तो यदि किसी अन्य राजनीतिक दल में दल बदल के आधार पर निर्वाचित सदस्यों को अयोग्यता के प्रावधान निर्धारित करता है, यानी ये अधिनियम जो है किसी अन्य राजनीतिक दल में दल बदल के आधार पर निर्वाचित सदस्यों को अयोग्यता के प्रावधान निर्धारित करता है। देखिए ये प्रावधान किसके लिए है? ये किसी राजनीतिक, किसी विशेष राजनीतिक दल से संबंधित चुने गए एमएलए और एमपी के लिए हैं। यानी जो स्वतंत्र रूप से चुने गए हैं वो स्वतंत्र हैं किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को समर्थन देने के लिए। जैसे कि तीन एमएलए ने भी वोटिंग दी, जो हर्ष महाजन थे, bjp के कैंडिडेट थे, तो उनकी सदस्यता को रद्द नहीं किया जाएगा क्योंकि वो स्वतंत्र हैं, वो किसी विशेष पार्टी से संबंधित थे ही नहीं कि वो उस विचारधारा या उनका समर्थन करते। ठीक है, परंतु ये जो छह एमएलए थे इन्होंने क्रॉस वोटिंग करी, इन्होंने अपनी विचारधारा, अपनी पॉलिटिकल पार्टी के उम्मीदवार को वोट ना करके दूसरे पॉलिटिकल पार्टी को वोट दिया, तो उसके आधार पर इन्हें अयोग्य करार किया गया है। इसके अलावा कानून के तहत अयोग्य घोषित सदस्य किसी भी राजनीतिक दल से उसी सदन की एक सीट के लिए चुनाव लड़ सकते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल की अगर हम बात करें, अब ये छह मेंबर जो हैं अयोग्य कर दिए गए हैं, यानी इनकी सदस्यता रद्द कर दी गई है, तो इनके विधानसभा क्षेत्र में पुनः चुनाव होंगे। अब जब पुनः चुनाव होंगे तब ये चुनाव लड़ सकते हैं और ये चुनाव चाहे तो ये स्वतंत्र उम्मीदवारी के रूप में लड़ सकते हैं या किसी विशेष पॉलिटिकल पार्टी के चुनाव चिन्ह से भी ये चुनाव लड़ सकते हैं। ठीक है, आगे अगर हम बात करें तो दल बदल कानून के तहत उन्हें अयोग्य करार कौन करता है, यानी ये अधिकार किसका है, ये घोषणा कौन करता है? तो दल बदल के आधार पर अयोग्यता के संबंध में संबंधित मामलों में निर्णय ऐसे सदन के सभापति अथवा अध्यक्ष के द्वारा लिए जाते हैं। यह प्रक्रिया जो है न्यायिक समीक्षा के अधीन होती है, यानी इसकी न्यायिक जांच की जा सकती है।
तो जैसे कि अगर हम बात करें विधानसभा के सदस्यों की अयोग्यता की, तो उनके संबंध में ये निर्णय कौन लेता है, ये घोषणा कौन करता है, नोटिफिकेशन कौन जारी करता है, तो विधानसभा के अध्यक्ष। वहीं बात करें सांसदों की, लोकसभा के मेंबर्स की, तो लोकसभा के मेंबर्स को अयोग्य सिद्ध करने के संबंध में निर्णय कौन लेता है, लोकसभा के अध्यक्ष लेते हैं। परंतु इनके द्वारा लिए गए जो निर्णय होते हैं वो न्यायिक समीक्षा के अधीन होते हैं, यानी ये जो जिनकी सदस्यता रद्द हो चुकी है, डिस्क्वालीफाइड एमएलए से, ये चाहें तो सर्वोच्च न्यायालय में याचिका दायर कर सकते हैं और इसकी न्यायिक समीक्षा करा सकते हैं। ठीक है, चलिएगा, तो ये था आज का हमारा वीडियो जिसमें हमने समझा कि कैसे विधानसभा के सदस्यों को अयोग्य सिद्ध किया जा सकता है। चलिए, होप सो कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे कमेंट, शेयर और लाइक जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।